Hello everyone, you watching Currentiva Web और आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम Right to Privacy और Aadhaar case. If you have not subscribed to our channel yet, please do subscribe to our channel and press the bell icon to stay updated. For daily updates, you can follow us on our Instagram, link in description. तो 2012 में जस्टिस के एस पुट्टस्वामी ने फाइल किया था सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन, जहां पे उन्होंने चैलेंज किया था constitutionality of Aadhaar on the grounds कि ये वायलेट करता है Right to Privacy. अगस्त 2017 में एक 9 जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में नाइन इज टू ज़ीरो के वर्डिक्ट में, दैट इज यूनानिमस वर्डिक्ट में ये डिक्लेयर किया था कि Right to Privacy अब एक Fundamental Right है, जहाँ पे उन्होंने मार्क किया था historical moment in the constitutional history of India. तो Right to Privacy को प्रोटेक्ट किया गया as an essential part right to life और पर्सनल लिबर्टी का आर्टिकल 21 के अंदर पार्ट 3 ऑफ द Constitution में, जहाँ पे आर्टिकल 21 ये कहता है no person shall be deprived of his life or personal liberty except according to the procedure established by law. Court ने ये इम्प्लाई किया कि Right to Privacy article 21 में डायरेक्टली जाहिर तो नहीं है, पर इसका interpretation with Article 12 of Universal Declaration of Human Rights and Article 17 International Covenant on Civil and Political Rights 1966 दोनों ही ये डिक्लेयर करते हैं कि Right to Privacy एक बहुत ही ज़रूरी अहम हिस्सा है आर्टिकल 21 का। ये दोनों डॉक्यूमेंट्स इंटरनेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं जो प्रोवाइड करते हैं for the right of privacy. Background जाने तो Right to Privacy इंडिया में डेवलप हुआ है एक सीरीज़ के थ्रू, डिसीजंस हैं पास्ट 60 इयर्स के। इन सालों में दो अर्ली judgements आए हैं जिन्होंने एक डिवाइडिंग ओपिनियन क्रिएट किया है कि क्या Right to Privacy एक Fundamental Right है या नहीं। ये दो केसेस हैं एमपी शर्मा वर्सेस सतीश चंद्र 1954 का केस और Kharak Singh versus state of Uttar Pradesh 1962 का केस। तो एमपी शर्मा वर्सेस सतीश चंद्र के केस में एक दालमिया ग्रुप ऑफ कंपनी रहती है जिनकी माल प्रैक्टिसेस की वजह से एफआईआर रिपोर्ट की जाती है। अब इन एफआईआर के रिपोर्ट्स में सर्च वारंट निकलता है जहां इन्वेस्टिगेशन के लिए सर्च और सीजर होता है उनके कुछ कुछ ब्रांचेस में। इसके रिस्पॉन्स में कंपनी ये कहती है कि इस सर्च के दौरान उनके कुछ पर्सनल डॉक्यूमेंट्स अक्वायर किए गए जो उनकी Right to Privacy को इन्फ्रिंज करता है। इसका रिप्लाई करते हुए 8 जज बेंच ने ये कहा कि Constitution स्टेट को ओवरराइडिंग पावर्स देता है फॉर सर्च एंड सीजर। तो इस आर्ग्यूमेंट के दौरान जिक्र होता है फोर्थ अमेंडमेंट ऑफ यूएस Constitution का, जहां पे इलीगल सर्च और सीजर को रोका गया है रिस्पेक्ट करते हुए सिटीजन्स की Right to Privacy को। तो यही क्वेश्चन किया गया कि क्या कुछ ऐसा मिलता जुलता स्टेटमेंट Indian Constitution में भी शामिल है जो बात करता है Right to Privacy को। तो ये पहला केस था जहां पे Right to Privacy का एग्जिस्टेंस क्वेश्चन किया गया था।
तो हमारा सेकेंड केस आ जाता है Kharak Singh versus state of Uttar Pradesh, जहाँ पे खड़क सिंह के ऊपर कुछ डकैती के चार्जेस होते हैं। उनके अगेंस्ट सबूत ना मिलने की वजह से उन्हें छोड़ दिया जाता है और सबूत कलेक्ट करने के लिए पुलिस उन पर सर्विलेंस लगा देती है, यूपी पुलिस रेगुलेशन लगा देती है, जहाँ पे तीन चीज़ अहम हो जाती है। पहला, उनके घर में किसी का भी आना जाना उसे सस्पेक्ट मान लिया जाएगा। दूसरा, डोमिसिलरी विजिट्स, जब पुलिस चाहे उनके घर पे जाके उनकी तलाशी ले सकती है आधी रात को भी। और तीसरा, ट्रैकिंग, पुलिस उनकी सारी एक्टिविटीज़ को ट्रैक कर सकती है। तो इससे तंग आकर Kharak Singh writ petition file करते हैं सुप्रीम कोर्ट में और इन्हें fundamental rights का वायलेशन कहते हैं। तो इसी के रिस्पॉन्स में जो सिक्स जज बेंच रहती हैं वो डिक्लेयर करते हैं डोमिसिलरी विजिट्स को अनऑथराइज्ड इंट्रूशन और इलीगल और एक वायलेशन कहती हैं ऑर्डर्ड लिबर्टी का। लेकिन ये भी बताते हैं कि Right to Privacy एक गारंटीड राइट नहीं है Constitution के अंदर और इसी वजह से आर्टिकल 21 का इस केस में कोई एप्लीकेशन नहीं है। जस्टिस सुब्बाराव का डिसेंटिंग ओपिनियन इस केस में बहुत मायने रखता है। उन्होंने कहा था कि Right to Privacy expressly recognise नहीं है fundamental rights में, लेकिन ये एक एसेंशियल इंग्रेडिएंट है पर्सनल लिबर्टी का अंडर आर्टिकल 21। तो इसके बाद हम आ जाते हैं की फाइंडिंग्स इन द judgement, जो कि 9 जज यूनानिमस judgement था, उसकी की फाइंडिंग्स इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में आ जाते हैं। पहला आ जाता है Right to Privacy, जहाँ पे Right to Privacy को सुप्रीम कोर्ट ने कंफर्म किया एक fundamental right जो कि need not to be separately articulated but can be derive from. ज़रूरी नहीं कि वो अलग से जाहिर किया जाए, पर वो डिराइव हो सकता है from articles 14, 19 and 21 Constitution of India से। ये एक नेचुरल राइट है, ज़रूरी राइट है जो सबसिस्ट होता है एक इंटीग्रल पार्ट, एक अहम part to the right to life and liberty को। सेकेंड आ जाता है not an absolute right, subject to reasonable restrictions. Supreme court ने ये क्लैरिफाई किया कि fundamental right to privacy एक एब्सोल्यूट राइट नहीं है और हमेशा सब्जेक्ट रहेगा टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस। इसमें अपहेल्ड किया गया कि स्टेट इम्पोज कर सकते हैं restrictions on the right to privacy to protect legitimate state interest, पर ये तभी हो सकता है जब ये 3 प्रोंग टेस्ट कंप्लीट हो जाएं। तो इस 3 टेस्ट में आ जाता है पहला, Law का एग्जिस्टेंस जो जस्टिफाई करता हो एनक्रोचमेंट ऑन प्राइवेसी। दूसरा, स्टेट का एम या नीड जो इंश्योर करता है नेचर ऑफ Law जो कि रीजनेबलनेस जोन के अंदर रहना चाहिए और ऑपरेट करता है guard against arbitrary state action. और तीसरा, adopted means by state are proportional to the objects and need sought to be fulfilled by law.
तो थर्ड पॉइंट में आ जाते हैं अदर इंसिडेंटल इम्प्लीकेशंस, जिसमें पहला ये आया कि इस जजमेंट में ऑब्जर्वेशंस किए गए complex relationship between personal privacy और बिग डेटा के बीच में, जहाँ पे पर्टिकुलरली इस कंटेक्स्ट में रिलेट किया गया कि how the judicious use of these technologies can result into the state achieving its legitimate interest with greater efficiencies. Second point ये आ गया कि इनमें रिकग्नाइज किया गया इम्पैक्ट नॉन स्टेट एक्टर्स का which can have on personal privacy particularly in the context of informational privacy on the internet. So that's the end of our video. If you liked our video, hit that thumbs up, subscribe to our channel and press the bell icon to stay updated for more of such videos.